Welcome viewers, इस प्रकार का आस्तीन बनाएंगे लेस के द्वारा। तो लंबाई हमने 10 इंच रखा है, 7 इंच इसका मोहरी है, 8 इंच पर आर्म होल है। 2 इंच पर यहाँ पर राउंड बनाए हैं और एक 2.5 इंच पर राउंड बनाए हैं। तो इस तरीके से ब्लाउज को छाप लेना है, जैसे मार्किंग किया पहले उसी हिसाब से इसको छाप लेते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपका स्वागत है। इसी तरह से और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, लाइक करना होगा और कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारा मार्गदर्शन करने के लिए। तो यहाँ पर हम निशान बना लिए हैं और मेन फैब्रिक में इसको रख करके सिल लेते हैं। इस तरीके से पूरे राउंड में सिल लेना है। एक लेस के द्वारा सुंदर सा एक डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है। ज़्यादा इसमें माथा पच्ची करने का ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा कट लगा देते हैं और इसको पलट करके फिर इसमें सिलाई लगा देते हैं। ये अंदर की तरफ लगाना है, अस्तर की तरफ सिलाई को मेन कपड़े में नहीं लगाना है। तो इस तरीके से लगाते जाएं, ध्यान से दूसरी तरफ का कपड़ा दबे ना। जिन्होंने मुझको सब्सक्राइब किया है उनका दिल से धन्यवाद, आपने हमें सपोर्ट किया इसके लिए। यहाँ पर राउंड किया है ये, इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत आ रही है। चलिए पलट लिए, अब ये तैयार हो गया। अब यहाँ पर आप अच्छे से सीधा कर लेते हैं इसको। अब लेस लगाएंगे यहाँ पर, बस इतना सा ही है, ज़्यादा कुछ इसमें ज़रूरत नहीं है। और एक सुंदर सा डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है। आप देखेंगे एक खूबसूरत सा आस्तीन का डिज़ाइन तैयार हो जाता है। ये यहाँ पर मोड़ है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान से सिलना है। यहाँ पर मोड़ है, वहाँ पर घुमा करके सिलाई लगानी है। जितना ज़रूरत है उतना रख लेते हैं लेस, फिर कट कर देते हैं। एक सिलाई और लगा लेते हैं यहाँ पर इस तरीके से, और आपका डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए बन गया कितना सुंदर। अब इसको पैक कर लेते हैं मेन कपड़े को, चारों तरफ में सिलाई लगा करके इस तरीके से सिल लेना है। डिज़ाइन तो लगभग तैयार हो गया है। आस्तीन को, आस्तीन का सिलाई और काट छांट यहाँ पर हो रहा है।
इस तरीके से कट करते जाएंगे, एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको, और आपका डिज़ाइन बनकर तैयार है। Thanks for watching my video.